देश के मैदानी हिस्सों से ठंड का असर समाप्त हो चुका है। उत्तर और पूर्वी राज्यों में तापमान में लगातार वृद्धि रिकॉर्ड की जा रही है। इसके साथ ही मौसमी दशाओं का तेजी से बदलना भी शुरू हो चुका है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग प्रकृति के बदलते तेवर को देखते हुए देश के कई हिस्सों में मंगलवार को तेज हवा के साथ बारिश होने की संभावना जताई है। खासकर के पूर्वोत्तर और पूर्वी भारत में तूफान के साथ बारिश होने का पूर्वानुमान है। इससे पहले मध्य भारत के कई क्षेत्रों में बारिश रिकॉर्ड की गई। इस दौरान धूल भरी आंधी चलने के भी आसार हैं। दूसरी तरफ दिल्ली और आसपास के इलाकों में आज 26 मार्च को बादल छाए रहने का पूर्वानुमान है। आईएमडी ने मौसम को लेकर ताजा पूर्वानुमान जारी किया है। मौसम विज्ञानियों की माने तो आज पूर्वी और पूर्वोत्तर राज्यों के कई हिस्सों में धूल भरी आंधी चल सकती है। खास करके पश्चिम बंगाल से लगते गंगा के मैदानी इलाकों में तेज हवा लोगों को परेशान कर सकती है। वहीं तूफान के साथ ही कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना भी जताई गई है। पिछले कुछ दिनों से गंगा के तटीय मैदानों में मौसम का मिजाज तल्ख चल रहा है। लगातार बदलती मौसमी दशाओं के चलते बारिश के साथ ही तूफान और ओलावृष्टि का दौर जारी है। इससे सामान्य जन को भी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। आईएमडी ने मौसम के मिजाज को लेकर ताजा अपडेट जारी किया है। इसके अनुसार पूर्वोत्तर भारत, उप हिमालयी पश्चिम बंगाल का क्षेत्र और सिक्किम में तूफान के साथ बारिश हो सकती है। इन क्षेत्रों में मौसम लगातार पलटी खा रहा है। कभी तेज धूप हो रही है तो कभी तेज हवा के साथ हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश हो रही है। सर्दियों का मौसम खत्म होने के साथ ही इस तरह की मौसमी गतिविधियां बढ़ गई हैं। आने वाले दिनों में भी मौसम की हालत कमोबेश ऐसे ही रहने की संभावना है। उधर विदर्भ और छत्तीसगढ़ के कुछ इलाकों में बारिश हुई है। ओडिशा के उत्तरी हिस्सों के साथ ही पूर्वी झारखंड, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में भी तेज हवा के साथ बारिश हुई है। पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में यानी कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में छिटपुट हल्की बारिश संभव है और अगले दो से तीन दिनों के दौरान इसमें वृद्धि होगी। 27 से 29 मार्च के बीच पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश संभव है। बिहार में होली के दिन कई जिलों में हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई और अब मार्च के बचे हुए दिनों में बारिश में गर्जन या बिजली गिरने की कोई संभावना नहीं है। बाकी दिनों में बिहार का मौसम शुष्क बना रहेगा और तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है। इस बीच मौसम विभाग ने राजस्थान के कई इलाकों में आगामी एक दो दिनों में बारिश के आसार जताए हैं। वहीं कई इलाकों में तापमान में बढ़ोतरी का भी अनुमान जताया गया है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और आसपास के इलाकों में भी मौसम बदला बदला सा नजर आ रहा है। हल्की बूंदाबांदी के बाद Delhi-NCR का मौसम भी बदल गया है। दिल्ली के आसमान पर बादल मंडराने लगे हैं। मौसम विभाग की माने तो आज मंगलवार को दिल्ली बादलों के आगोश में है।
आसपास के इलाके जैसे नोएडा, गाजियाबाद, गुरुग्राम आदि में भी इसका असर देखा जा सकता है। हालांकि बारिश की संभावना नहीं जताई गई है।